हेलो गाइस, तो आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा, तो आज हम देखेंगे Bsc 1st Year Zoology का सिलेबस। तो ये जो सिलेबस है ये मैं आपको हिंदी में एंड इंग्लिश में दोनों में बताऊंगी, यानी कि इंग्लिश मीडियम के जो स्टूडेंट्स हैं उनको मैं इंग्लिश में बताऊंगी एंड जो हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स हैं उनको मैं हिंदी में बताऊंगी। सो गाइज, आज जो मैं आपको सिलेबस बताऊंगी Zoology का वो सभी बायोलॉजी के स्टूडेंट्स के लिए होगा। एंड गाइज एक बात और, ये जो सिलेबस है ये सभी यूनिवर्सिटी के लिए है, चाहे वो छत्तीसगढ़ यूनिवर्सिटी हो, भोपाल यूनिवर्सिटी हो या फिर राजस्थान यूनिवर्सिटी हो, सभी के लिए ये Bsc 1st Year Zoology का सिलेबस है। सो आप अपनी अपनी यूनिवर्सिटी से सिलेबस चेक करें, then उसके बाद स्टडी करें। तो चलिए गाइस देखते हैं Zoology का syllabus. Once again welcome back my YouTube channel Botany Adda में आपका स्वागत है। सो गाइज आपको पता ही है Zoology जो सब्जेक्ट होता है उसमें टोटल दो पेपर होते हैं, paper first and paper second. तो जो दोनों पेपर होते हैं उनमें दो, फाइव फाइव यूनिट्स होती हैं। सो पहले मैं आपको पेपर फर्स्ट, देन उसके बाद मैं आपको पेपर सेकंड दिखाऊंगी, है ना। तो पेपर फर्स्ट जो होता है, यूनिट फर्स्ट है, उसमें बहुत से टॉपिक्स हैं। फर्स्ट टॉपिक है वर्गिकी, सेकंड टॉपिक है जातिवृत्ति और थर्ड है प्रोटोजोआ। ठीक है, यूनिट फर्स्ट में हम ये तीन टॉपिक पढ़ेंगे। फिर यूनिट सेकंड है उसमें हम कुछ कुछ फाइलम्स पढ़ेंगे, पॉरीफेरा हुआ, सीलेंट्रेटा हुआ। यूनिट थ्री है उसमें Platyhelminthes, Nemathelminthes, Annelida. Unit fourth में पढ़ेंगे Arthropoda, Mollusca phylum and unit five में पढ़ेंगे इकाइनोडर्मेटा एंड हेमिकॉर्डेटा फाइलम। ठीक है, तो ये तो हो गया Zoology पेपर फर्स्ट की टोटल फाइव यूनिट्स। अब हम देखेंगे Zoology paper second. Paper second जो है उसमें यूनिट फर्स्ट में टॉपिक्स हैं। सबसे पहला है प्रो, प्रोकैरियोटिक एवं यूकैरियोटिक कोशिकाएं, prokaryotic and eukaryotic cells. Second है प्लाज्मा मेम्ब्रेन या प्लाज्मा झिल्ली। थर्ड है गोल्जी काय, mitochondria, endoplasmic reticulum ER, ribosomes and lysosomes की संरचना एवं कार्य। उसके बाद फोर्थ टॉपिक है केंद्रक की संरचना एवं कार्य, न्यूक्लियस की स्ट्रक्चर एंड उसके फंक्शन। फिर फिफ्थ जो टॉपिक है वो है क्रोमोसोम या गुणसूत्र और सिक्स टॉपिक है आ, कोशिका चक्र। तो ये यूनिट फर्स्ट है पेपर सेकंड की, उसमें छह टॉपिक्स हैं। उसके बाद यूनिट सेकंड है उसमें खरगोश का नर जनन तंत्र की संरचना यानी कि मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की संरचना। सेवेंथ टॉपिक में है नर जनन अंग की संरचना खरगोश की, और एट्थ जो टॉपिक है उसमें है खरगोश के मादा जनन तंत्र की संरचना। उसके बाद है खरगोश की टेस्टिस एवं ओवरी की ओतकी, है ना, यानी कि हिस्टोलॉजी। और उसके बाद है युग्मक जनन, ये यूनिट सेकंड हो गई। उसके बाद यूनिट थर्ड है, यूनिट थर्ड में स्टेम कोशिका के प्रकार एवं उनके उपयोग पढ़ेंगे। उसके बाद जीन लाइब्रेरी पढ़ेंगे। उसके बाद कृत्रिम जनन तकनीकें पढ़ेंगे। देन उसके बाद स्तनियों में प्लेसेंटा और प्लेसेंटा की वर्किंग, यूनिट थर्ड के अंदर ये टॉपिक पढ़ेंगे हम। उसके बाद है यूनिट फोर्थ, उसमें निषेचन, फिर मेढक में भ्रूणकीय परिवर्धन, तीन जनन स्तरों के बनने तक। उसके बाद मेढक की नियति मानचित्र, टैडपोल लार्वा का कार्यांतरण, अनिषेक जनन, ये हो गया यूनिट फोर्थ। यूनिट फाइव है मुर्गी के अंडे की संरचना, आदि रेखा बनने तक चूजे का भ्रूणीय विकास, चूजे की नियति मानचित्र का निर्माण, बाह्य भ्रूणीय झिल्लियाँ। तो ये हो गया आ, पेपर सेकंड की फाइव यूनिट्स। तो ये हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए हो गया paper first and paper second. इसी प्रकार सेम यही का यही इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट के लिए है, जो कि पूरा का पूरा इंग्लिश में। तो देखिए taxonomy, protozoa, Porifera, Coelenterata, Platyhelminthes, Nemathelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, ये सभी फाइलम है, इकाइनोडर्मेटा, हेमिकोर्डेटा। इसी प्रकार पेपर सेकंड है, ये सभी जो आपको दिख ही रहा होगा। सो गाइज ये इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट के लिए हो गया और हिंदी मीडियम के स्टूडेंट के लिए हो गया। Zoology BSc 1st year biology के स्टूडेंट के लिए। तो इस सिलेबस को अपनी अपनी यूनिवर्सिटी से मैच करें, देन उसके बाद स्टडी करें। सो गाइज वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें एंड मुझे जो भी आपको सिलेबस चाहिए हो वो कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैं आपको वीडियो अपलोड करूँगी। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट और न्यू टॉपिक के साथ। Thank you so much for watching.